सब्सक्राइब कीजिए आयुर्वेट समाधान को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे सबसे पहले हेल्फ के वीडियोज आप देख सकें आयुर्वेट समाधान में आज हम आपको पेट से जुड़ी प्राबलम की बात करेंगे हम बात करेंगे कब्ज की, हम बात करेंगे कि क्यों आपका पेट साफ नहीं होता है और आप डेली रूटिन में घर की कौन-कौन सी फल और सब्जियों को सामिल करें जिसे की आपका पाचन तंत्र सही रहे हम इसलिए फल और सब्जियों की बात कर रहे हैं क्योंकि इसमें फाइवर पाया जाता है जो हमारे पाचन तंतर को सही रखता है अक्सर ये देखा जाता है कि लोगों का पेट सही नहीं रहता और वो अपने खाने पीने की सामगरियों पर ध्यान नहीं देते जब तक आपका पेट सही नहीं रहेगा तब तक आप अपना काम नहीं कर पाएंगे और दिन भर असहज महसूस करेंगे इसके लिए जरूरी है कि आप अपने भोजन में बीन्स, कद्दू, आलू, चावल और फलों को शामिल करें आप जो भोजन करते हैं इसके अलावे मौसमी फल जैसे संत्रा, मौसमी, गाजर, केला, सेव, नाशपाती, अ पीता, आवला, आदी भी खाएं, इन फलों में भी फाइवर भरपूर मातरा में होता है, जो हमारे पेट की अच्छे तरीके से सफाई कर देता है, और ये मौसम भी इनी फलों का है, इसलिए इस मौसम का भरपूर फाइदा उठाएं और ये फल खाना शुरू कर दें, तो में भरपूर फाइवर और पानी होता है, जो कबजिक से लड़ने की ख्रमता को बनाए रखता है, इसलिए अगर आप कद्दू खाते हैं, तो उस दिन आपका पेट एकदम साफ हो जाएगा, अगला है चावल, चावल सुपाच्य होता है, ये हमारे पेट की समस्याओं को द बना रहेगा, बात करेंगे आलू की, लोग कहते हैं कि जो आलू होता है, वो कबज करता है, लेकिन ये गलत है, क्योंकि आलू में फाइवर होता है, जो हमारे डाइजिस्टिव सिस्टम को सही बनाए रखता है, इसे कबज जैसी बिमारी होने का खत्रा कम हो जाता है, आप इसे कई तरह से खा सकते हैं, इसे उबाल कर सबजी के रूप में खा सकते हैं, या आप चाहें तो इसके परांठे बना कर भी खा सकते हैं, इसके अलावा इसे खाने के और भी तरीके हैं, जो आपके घर में आपकी मम्मी बगेर आपको बता देंगी, बात करेंगे हरे बीन् बहुत ही कारगर फूर माना जाता है क्योंकि ये आपकी आथ को स्वस्त रखता है और ये आपके मल को नियमित करने का अच्छा श्रोथ माना जाता है बीन्स खाने से हमारी शरीर को प्रोटीन भी मिलता है क्योंकि बीन्स में प्रोटीन बहुत ज्यादा पाया जाता है दूस् झाल, झाल, झाल.